जब तक एमसीडी कमिश्नर नहीं आएगा हम नहीं हटेंगे।
कोई अंबानी का बेटा होता तो आराम से तुरंत एक घंटे में पानी निकल जाता।
basement में कोई पार्टीशन नहीं हो सकता, लेकिन आप हर basement में जाकर देखिए पार्टीशन बने हुए हैं।
सबको पता चलना चाहिए किस तरह से पुलिस डिटेन करके लेके जा रही है।
My question to every single UPSC teacher is that where the hell were you today?
हमारे देश में एक जान की कीमत क्या है? आपकी मौत कभी भी हो सकती है, सोते जागते खेलते। पुणे में तीन करोड़ की गाड़ी आपको कुचल सकती है, जो गाड़ी नशे में धुत एक टीनेजर चला रहा होता है। मुंबई में एक मेगा होर्डिंग गिर सकती है और आप उसके नीचे दब के मर सकते हो, जिस होर्डिंग के सारे permits by the way illegal हैं। राजकोट में आप खेलते खेलते एक गेमिंग जोन में जल के मर सकते हो, जिस गेमिंग जोन के पास प्रॉपर फायर परमिट ही नहीं है। या फिर देश की राजधानी दिल्ली में एक कोचिंग सेंटर इंस्टीट्यूट के basement में आप डूब के मर सकते हो, जिस basement में क्लासेस या लाइब्रेरी की कोई अनुमति थी ही नहीं। बीते सैटरडे को दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर में तीन upsc aspirants की जान गई, जब तेज बारिश के चलते Rau's IAS Study Circle के basement में तेजी से पानी भर गया। श्रेया यादव उत्तर प्रदेश से, निविन दालविन केरला से और तान्या सोनी तेलंगाना से। इन तीनों को सरकार और सिविक अथॉरिटीज की लापरवाही के वजह से अपनी जान खोनी पड़ी। क्या यह सिर्फ एक एक्सीडेंट था या मर्डर ड्यू टू नेग्लिजेंस? आज के deshbhakt एपिसोड में जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि देश भर में इस हादसे को लेकर आक्रोश है। पुलिस अब दिखाने की कोशिश कर रही है कि वो हरकत में आ चुकी है और जो भी गिल्टी है उसको पकड़ने की कोशिश कर रही है। उधर आम आदमी पार्टी और बीजेपी अपना अलग ही रोना धोना, अपना पॉलिटिक्स शुरू कर चुकी है। कई ग्रुप्स इस पूरे इंसिडेंट को पॉलिटिकल रंग देने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन शुरुआत में ही बोल दूं मैं आपको कि फैक्ट तो यही है कि आम आदमी पार्टी कंट्रोल्ड एमसीडी ने ना तो रोड साइड ड्रेन साफ किए थे, ना ही मानसून से पहले Rau's IAS के basement में चल रहे इलीगल कमर्शियल एक्टिविटी को रोका था, ना ही स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स की सफाई करवाई थी, उन्हें डीसिल्ट करवाया था जो ऐसे बारिश में पानी हैंडल कर सकते हैं। नतीजा यह हुआ कि पानी basement की तरफ तेजी से गया और जाने गई। उधर आम आदमी पार्टी का यह कहना है कि उनके पास तो पावर ही नहीं है, ऑफिसर्स उनकी बात सुनते ही नहीं है, उन्होंने ड्रेन्स क्लियर करने के आदेश दिए लेकिन आदेश नजरअंदाज कर दिए गए, कोई चेन ऑफ अकाउंटेबिलिटी नहीं है। दिल्ली में चीफ मिनिस्टर और एलजी के बीच में जो पावर टसल चल रहा है उसके चलते कोई अफसर उनकी बात सुनता ही नहीं है।
और Anbarasu ji, this is not first time. Last year मैंने पेन ड्राइव के अंदर वीडियो बना के डाला है और उसमें उस पेन ड्राइव में मैं भी हूँ, मैं ही इंटरव्यू ले रहा हूँ दुकानदारों से कि भाई ये हुआ, बोला नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ, और nothing was done. And I send this complaint to you directly, you didn't even respond to it.
आज आतिशी मार्लिना ने भी ट्वीट करके यह साबित करने की कोशिश की कि ऑर्डर देने के बावजूद ब्यूरोक्रेट्स उनकी बात ही नहीं सुनते हैं।
लेकिन बीजेपी का कहना है कि यह सारा कांड यह दिखाता है कि आम आदमी पार्टी का फेलियर एकदम साफ-साफ अब लोगों को दिखने लगा है।
जी अभी भी ढाई फुट पानी सड़क पर है, यही पूरा का पूरा पानी जाकर basement में फिल हो गया है। आप जानते हैं डाइवर्स की जरूरत पड़ी है तो आप खुद समझ सकते हैं कि कितनी गंभीर हालत है वहां पर। इस मृत्यु के पूरी तरह जिम्मेदार माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी और माननीय विधायक दुर्गेश पाठक जी हैं।
लेकिन इस इलाके के जो छात्र हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो अच्छी तरीके से पॉलिटिक्स समझते हैं, वो नहीं चाहते हैं कि इस मुद्दे को पॉलिटिक्स खा जाए। इसीलिए जब आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल से खफा स्वाति मालीवाल जब स्पॉट पर पहुंची तो कई स्टूडेंट्स ने तब नारे लगाए कि स्वाति वहां से वापस चले जाए। पॉलिटिकल पार्टी से ज्यादा स्टूडेंट्स खासा नाराज हैं एमसीडी से, और उनका गुस्सा काफी जायज भी है क्योंकि रूल्स तो कई टाइम से तोड़ा जा रहा था और एमसीडी सो रही थी शायद।
सर, जब तक एमसीडी कमिश्नर नहीं आएगा हम नहीं हटेंगे।
चौंका देने वाली बात यह है कि इस हादसे से करीबन एक महीने पहले Rau's IAS Study Circle के ही एक स्टूडेंट ने दिल्ली सरकार को कंप्लेंट किया था और यह बताया था कि यहां क्लासरूम्स इलीगली basement में चल रही हैं बिना नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट के। स्टूडेंट ने यह भी आरोप लगाया था कि एमसीडी के सीनियर अफसर को पता था और पता होने के बावजूद पैसे खाकर यह वायलेशन को अलाउ किया गया था। स्टूडेंट ने अपने कंप्लेंट में लिखा, and I quote, this is an example of corruption in the MCD. Please take strict action against big UPSC coaching institutes putting student lives at risk by holding classes at unauthorized places. तो क्या एंटी करप्शन के मुद्दे पर पावर में आई हुई आम आदमी पार्टी ने एमसीडी पर कोई एक्शन लिया? इस कंप्लेंट के ठीक एक महीने पहले ठीक वैसा ही हुआ जो स्टूडेंट ने फियर किया था। एक लाइब्रेरी जो basement में जो इलीगल था, एक बायोमेट्रिक सिस्टम जो ऐन मौके पर नहीं चला, एक ड्रेनेज सिस्टम जिसको साफ नहीं किया गया था, एक आयरन गेट जो बांध का काम करने की कोशिश कर रहा था लेकिन उस दिन वो फेल कर गया। इस एरिया में पता नहीं ड्रेन्स की सफाई कब हुई थी, flooding काफी नॉर्मल ही है। तो कोचिंग सेंटर्स क्या करते हैं, आयरन गेट्स उन्होंने लगा के रखा है। जब बारिश होती है तो गेट्स को बंद कर दिया जाता है, प्लास्टिक शीट्स लगा दिया जाता है पानी को रोकने के लिए। लेकिन उस दिन एक एसयूवी वहां से गुजरा और गेट पानी का लोड हैंडल नहीं कर पाया और कोलैप्स कर गया। उसके नतीजे से basement पर पानी काफी तेजी से घुसने लगा। अब इसे ट्रेजी कॉमेडी कह लीजिए या और कुछ, लेकिन पुलिस को तो दिखाना है कि वो इस मामले में पूरी तरीके से चौकस है।
तो उन्होंने राव आईएएस के ओनर, उसके कोऑर्डिनेटर, बिल्डिंग के ओनर के साथ साथ उस एसयूवी के ड्राइवर को भी 14 दिन के लिए कस्टडी में ले लिया, जिसकी गलती यह थी कि वो बारिश में गाड़ी चला रहा था, वो भी सड़क पर, और कहीं नहीं, गाड़ी चला रहा था सड़क पर। पुलिस ने ड्राइवर की बेल को भी कंटेस्ट करते हुए कोर्ट में कहा कि यह बंदा मस्तीखोर है, सारी फसाद की जड़ यही है। नाले साफ हुए नहीं, स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स की डीसिल्टिंग हुई नहीं, इंक्रोचमेंट्स हटे नहीं, basement में धंधा रुका नहीं, लेकिन पुलिस ने एक एसयूवी ड्राइवर को पकड़ लिया और उसे कल्प्रिट बता दिया। लेकिन इस एपिसोड को रिकॉर्ड करते वक्त एमसीडी के किसी सीनियर अफसर पर गाज नहीं गिरी, ना किसी सीनियर अफसर को अरेस्ट किया गया। तो शायद हादसे के जो असली जिम्मेदार थे वो अभी तक आराम से घर पर बैठे हैं, चाय पी रहे हैं, और ना ही आम आदमी पार्टी से किसी तरीके की मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ली गई है। हां, हुआ इतना है कि भैया देखो बकरे पकड़े गए हैं, एमसीडी के लोकल जूनियर इंजीनियर को टर्मिनेट कर दिया गया है, असिस्टेंट इंजीनियर को सस्पेंड कर दिया गया है। अब सरकार बोलेगी, एमसीडी बोलेगी, देखिए हमने तो कितना ज्यादा फैसला लिया, कितना स्ट्रिक्ट एक्शन लिया। जब स्टूडेंट्स ने ये सारी चीजें देखी, इस बात पर प्रोटेस्ट किया, एमसीडी कमिश्नर से मिलने की डिमांड की, मरे हुए स्टूडेंट्स के लिए एडिक्वेट कॉम्पनसेशन मांगा, करोल बाग में रास्ता रोका, तो पड़ी उनको पुलिस की मार। इन एस्पिरेंट्स ने शायद दो दिन पहले तक नहीं सोचा होगा कि वो आईएएस आईपीएस के एस्पिरेंट्स नहीं, उन्हें इंडियन पुलिस की खातिरदारी मिलने वाली है। लेकिन पुलिस सिर्फ जामिया जेएनयू के लिए नहीं, अब तो कोई भी आवाज उठा दे, कोई भी सवाल पूछ ले, कोई भी प्रोटेस्ट करने की हिमाकत कर दे, उन्हें पड़ेगा तो पुलिस का डंडा ही। सुना है इस अफरा तफरी में एबीवीपी के भी कुछ लीडर्स को पुलिस ने कूट दिया। लगातार चलते प्रोटेस्ट से एक बात और भी साफ हो रही है कि एस्पिरेंट्स का भी सब्र का बांध अब टूट रहा है। बात सिर्फ एक दिन की, एक शाम की दुर्घटना की नहीं हो रही है, पूरे एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम की हो रही है, कोचिंग माफिया की हो रही है, जो एस्पिरेंट से मोटा पैसा चूस कर उन्हें बद से बदतर हालत में रखते हैं। क्लासेस और लाइब्रेरी ही नहीं, स्टूडेंट्स का कहना है कि ओल्ड राजेंद्र नगर जैसे कोचिंग हब्स में basement में इलीगल पेइंग गेस्ट अकोमोडेशंस भी चलाए जा रहे हैं। बारिश आती है तो छात्रों के कमरे में सूअज का पानी आ जाता है, ना इमरजेंसी एग्जिट है, ना वेंटिलेशन है। ऐसे में दुर्घटना जो हुई है वो होनी ही थी, आज नहीं तो कल। और कई बार एमसीडी को कंप्लेंट करने के बावजूद कुछ नहीं बदला है।
जो क्लासरूम्स हैं वो basement में होती हैं, या तो इनको ऑफिस होता है वहाँ पे या फिर इनकी लाइब्रेरी होती है, क्लासेस वहाँ चलती है और क्लास में 500 से 1000 की तादाद में बच्चा बैठता है।
पीजी भी basement में एक एक बच्चे से बीस बीस पच्चीस पच्चीस हजार रेंट लिया जाता है। आपको सफोकेशन होगा लिटरली।
लेकिन इस इंसिडेंट के बाद आईएफएस, आईएएस, आईपीएस बनने वाले छात्रों को भी समझ में आ रहा है कि सिस्टम कितना बहरा बन चुका है कि उनकी आवाज, उनकी गुहार सुनने का किसी के पास सरकार में टाइम नहीं है।
यहाँ की इकॉनमी हम लोग चलाते हैं मैम, हमारे लिए तो कुछ पॉलिसीज बननी चाहिए। लोग यहाँ कोई यहाँ मेंस दे रहा है, प्रीलिम्स क्वालिफाई करके आए, यहाँ हंगामा कर रहा है, कोई अपने शौक से थोड़ी कर रहा है। आप मजबूर कर रहे हो, कोई पॉलिसीज बना नहीं रहे करो। अभी कुछ दिन पहले जो नीलेश मरा वहाँ पे पटेल नगर में मैम, क्या उसके लिए हुआ? कंपनसेशन दे दिए, बात खत्म हो गया।
अपने शौक से रास्ते पर तपती धूप में, बारिश में, ठंड में भाई साहब कोई नहीं आता है। दुख की बात यह है कि खुद स्टूडेंट कम्युनिटी में एक बहुत बड़ा तबका है जो सोचता है कि प्रोटेस्टर्स तो नक्सल, खालिस्तानी, माओइस्ट, पाकिस्तानी होते हैं। लेकिन यह गलतफहमी ठीक हो जाती है जब किसी कारण हेतु उन्हें आवाज उठाना पड़ता है और फिर पुलिस के डंडे पड़ते हैं, पुलिस उनका स्वागत करती है, तब उन्हें समझ में आता है कि देश में डेमोक्रेसी का क्या हाल हो गया है। और यहां तो स्टूडेंट्स कोई बड़ी बिल की वापसी भी उसकी मांग नहीं कर रहे थे, उनकी मांगें कितनी छोटी हैं। वो तो चाहती है कि सरकार, अब चाहे वो सेंट्रल हो, स्टेट हो, एमसीडी हो, जो भी हो, बस सरकार उन्हें इतना दिलासा दे दे कि भैया वो जिम्मेदारी ले रहे हैं, स्टूडेंट्स को आश्वासन दे दे कि भाई इस तरीके की लापरवाही फिर से नहीं होगी, स्टूडेंट्स की इस तरीके से हत्या फिर से नहीं की जाएगी, बस इतना मांग कर रहे हैं वो।
We want someone from the government to come here and take the responsibility for the people, for all the students who have lost their lives here.
लेकिन ऐसी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना आसान नहीं है, खास करके आज के पॉलिटिक्स में मित्रों, क्योंकि बीजेपी आम आदमी पार्टी के पीछे पड़ी हुई है, आम आदमी पार्टी ब्यूरोक्रेट्स के पीछे पड़ी हुई है, ब्यूरोक्रेट्स लेफ्टिनेंट गवर्नर के तरफ देख रहे हैं, बीच में स्टूडेंट्स पिस रहे हैं। और स्टूडेंट्स नाराज सिर्फ सिस्टम से नहीं है, वो उन विराट बुद्धिजीवी, परम ज्ञानी, इंस्पिरेशनल सर्स से भी है जिन्होंने आईएएस कोचिंग को बॉलीवुड कूल बनाकर रख दिया है पिछले कुछ सालों में। कहीं ना कहीं वो अपनी इंस्पिरेशनल वाणी देते रहते हैं, पॉडकास्ट करते रहते हैं, यूट्यूब पर रहते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स अब पूछ रहे हैं कि जब आपदा आई स्टूडेंट्स पर तो वो गायब हो गए, वो उनके साथ खड़े तक ना हो पाए।
क्योंकि जब तक इन स्टूडेंट्स के टीचर्स नहीं आएंगे, पुलिस वाले इनको ऐसी डंडा मार के यहाँ से हटा देंगे। My question to every single UPSC teacher is that where the hell were you today? Where the hell were you today?
देर रात तक स्टूडेंट्स का गुस्सा ऐसे बड़े-बड़े टीचर्स के प्रति भी दिखा, वो भी रास्ते पर। अब वो हो सकता है शायद ये बड़े-बड़े कोचिंग के जो ओनर्स हैं, जो बड़े सर्स हैं, वो भी बिजी रहे होंगे, क्योंकि राव आईएएस में मौत के बाद दूसरों की भी पोल अब खुल रही है। सबके सब basement में इलीगल क्लासेस चला रहे थे। एमसीडी अब अचानक जगी है, हरकत में आ गई है, तेरह कोचिंग सेंटर्स को सील कर दिया है और कैमरा के लिए थोड़ा बुलडोजर एक्शन भी दिखा दिया है, दिल को थोड़ा ठंडक पहुंच जाए लोगों की। ड्रेन्स के ऊपर जो इंक्रोचमेंट्स है, कहा जा रहा है उन्हें भी हटाया जा रहा है। हमारे देश में कुछ जाने जाने के बाद देखिए सिस्टम कैसे एकदम हरकत में आती है, लेकिन जाने जाने से पहले नहीं। और स्टूडेंट्स भी यही कह रहे हैं कि आज जितनी पुलिस, जितनी आरएएफ, जितनी प्रशासन मौजूद है, इनको रोकने के लिए, प्रोटेस्ट को रोकने के लिए, उन्हें कंट्रोल करने के लिए, स्टूडेंट्स को शांत करने के लिए, अगर एक तिहाई भी बारिश से पहले हाजिर हो जाते तो ये मौतें ना होती, ये मर्डर ना होता। इसीलिए स्टूडेंट्स कह रहे हैं ये एक्सीडेंट नहीं है, ये मर्डर ड्यू टू नेग्लिजेंस है, और हम इस बात से सहमत भी हैं। और एमसीडी के हाई लेवल प्रोब से कुछ निकलने वाला है नहीं। समझाता हूं क्यों। कुछ ही दिन पहले 26 ईयर ओल्ड नीलेश राय लाइब्रेरी से वापस जा रहे थे अपने पीजी। बारिश हुई थी, रास्ते पर पानी था, पानी से बचने के लिए आयरन गेट का सहारा लिया नीलेश ने। आयरन गेट से लाइव वायर टच कर रहा था, वो लड़का वहीं ढेर, वहीं खत्म हो गया। एक एस्पिरेंट की ऐसे सेंसलेस मौत हो जाती है। एनएचआरसी ने भी नोटिस लिया, लेकिन क्या एक्शन होगा आपको भी मालूम है, क्या पनिशमेंट होगा आपको भी मालूम है। अरे ये सब छोड़ो, कोचिंग सेंटर्स डेथ ट्रैप्स हैं, ये एमसीडी को मालूम था लिखित में। इसी साल मई के महीने में दिल्ली हाई कोर्ट ने एमसीडी और डीडीए को आदेश दिया था कि सारे ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट बंद कर दो जो फायर और सेफ्टी नॉर्म्स का उल्लंघन कर रहे हैं। ये कोर्ट की सुनवाई आती है, ये जो ऑर्डर आता है ये इसलिए आता है क्योंकि जून 2023 में, जो लोग दिल्ली में रहते हैं उनको याद होगा, दिल्ली के मुखर्जी नगर, एक और कोचिंग हब, दिल्ली के मुखर्जी नगर में एक कोचिंग सेंटर में भीषण आग लगती है। 60 बच्चे घायल होते हैं, लेकिन बाल बाल बच जाते हैं, कूद फांद कर उस आग से अपने आप को बचा लेते हैं, लेकिन सीख ना मिली, जबकि हमें वार्निंग दिया था, भगवान ने हमें बहुत क्लियर वार्निंग दिया था कि ऐसा कभी और भी किसी सेंटर के साथ हो सकता है। तो राव आईएएस के स्टूडेंट्स के कंप्लेंट के बाद भी एमसीडी ने एक्शन नहीं लिया। एमसीडी को कोर्ट का आदेश आने के बाद भी कोचिंग सेंटर्स बंद करो, तब भी एक्शन नहीं लिया गया। एमसीडी ने ड्रेन्स की क्लीनिंग नहीं की, एनक्रोचमेंट्स नहीं हटाया। यह सब एक सिस्टमैटिक फेलियर है, यह सब एक सिस्टमैटिक नेग्लिजेंस का नतीजा है जिसके वजह से तीन जाने गई। अब आम आदमी पार्टी जितना भी बोले कि भाई अफसर उनकी बात नहीं सुनते हैं, भाई मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो उन्हीं की बनती है। और वैसे बीजेपी ज्यादा खुश ना हो, वो ज्यादा पॉलिटिक्स ना खेले इस मैटर पे, क्योंकि ये भी आप देख लें कि सिस्टम कैसे उन्होंने तोड़ा मड़ोड़ा है, क्योंकि दामन उनका भी साफ नहीं है। दिल्ली की भी बीजेपी की अगर बात करें तो मोरबी ब्रिज है उनके पास, राजकोट फायर डेथ्स हैं, तो उनका भी दामन साफ नहीं है। सवाल यह है कि पॉलिटिक्स से आगे स्टूडेंट्स के लिए, एस्पिरेंट्स के लिए वो कौन सोच रहा है? बुरा शायद यह भी लगता है यह देखकर कि सालों पहले मैंने जैसे ओल्ड राजेंद्र नगर देखा था जब मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी पे था, आज उसी राजेंद्र नगर की हालत और भी ज्यादा खराब है। इस बीच में ना जाने कितने आईएएस अफसर यहां से बड़े-बड़े पदों पर चले गए, लेकिन ये अफसर बड़े-बड़े पदों, पदों पर जाकर इन्होंने किया क्या? इन्होंने कभी भी यह नहीं सोचा कि चलो हम अपनी कर्म भूमि के लिए कुछ करते हैं। वो अपनी कर्म भूमि को भूल गए। क्या ये बड़े-बड़े आईएएस अफसर, पावरफुल आईएएस अफसर, बत्ती वाले आईएएस अफसर सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं? किसी भी आईएएस अफसर ने, कोई ग्रुप ने, आईएएस एसोसिएशन ने यह ना सोचा कि चलो इस जगह को ठीक करते हैं, let us give something back. वो क्या सिर्फ अपनी ही लाइफ, अपने ही करियर को चमकाने में लगे हुए हैं। क्योंकि अगर आईएएस अपनी, एमसीडी अपनी, स्टूडेंट्स अपनी, टीचर्स अपनी, सब अपनी पर ही पड़े रहेंगे तो देश और देश के भविष्य के बारे में कौन सोचेगा? यही अपनी सोच, यही जो अपनी सोच है ना, ये others can go to hell attitude, यही हमारे देश को लेकर डूबेगा। थोड़ा सोचो, थोड़ा आसपास देखो क्या हो रहा है, थोड़ा सवाल पूछो, बहुत बड़ा फर्क पड़ता है। और नहीं पूछोगे, नहीं पूछोगे तो एक फ्लडेड basement में अपने आप को बहुत जल्द पाओगे।